अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कतर में रहते हो और कतर के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पे नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में दोस्तों बताना चाहता हूँ, कोई भी आपके मन में सवाल हो, कोई जानकारी चाहते हो तो मुझे आप Comment करके पूछ सकते हो या फिर इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम की आईडी लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएगी। मैं आप लोगों को सवालों का जवाब वीडियो के माध्यम के थ्रू से देने की कोशिश जरूर करूंगा। तो सबसे पहली खबर की ओर साथियों चलते हैं, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से आ रही है, यानी एमओपीएच की तरफ से आ रही है। तो मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ की तरफ से बताया गया है कि कल के दिन 24 घंटा के अंदर एक सौ उन्नीस नए केसेस को रजिस्टर किया गया, जिनमें से अब तक वहाँ पे 24 घंटा में 134 लोग रिकवर हो चुके हैं कोरोना वायरस से। अब तक वहाँ पे तीन लाख इकसठ हज़ार तीन लाख इकसठ हज़ार चार सौ पच्चीस लोग ठीक हो चुके हैं। दोस्तों 119 लोगों में से 118 केस जो आया है वो कतर में निकला है। एक लोग जो वो ट्रैवलर यानी दूसरे देश से वो कतर आ रहे थे, जिनमें से वो पॉजिटिव पाया गया। अब तक वहाँ पे छियासठ लाख चौरानवे हज़ार दो सौ पंद्रह लोगों को कोविड की वैक्सीन दी जा चुकी है। 24 घंटे में 6,880 लोगों को कोविड की वैक्सीन दी गई। वहीं पे बूस्टर डोज के बारे में बात करें तो चौदह लाख तिरानवे हज़ार एक सौ इकतीस लोगों को बूस्टर डोज दिया जा चुका है। लगभग नवासी परसेंट लोगों को वहाँ पे फुली वैक्सीनेटेड किया जा चुका है। तो ये पूरी ताज़ा अपडेट थी कोविड नाइन्टीन की। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो डिस्कवर कतर से आ रही है। Visa on arrival hotel booking back on Discover Qatar website. तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको दो दिन पहले, तीन दिन पहले ये बताया था कि इंडिया, पाकिस्तान और ईरान के लिए वीज़ा ऑन अराइवल लेकर वीज़ा जो भी लेकर आते हैं वीज़ा ऑन अराइवल, तो उनको आप वहाँ पे डिस्कवर कतर में वहाँ पे आपको होटल बुकिंग की होटल बुकिंग का सिस्टम जो वो ख़त्म कर दिया गया। पर फाइनली दोस्तों 14 अप्रैल को फिर से वहाँ पे होटल बुकिंग का सिस्टम जो वेबसाइट में साथियों अपडेट कर दिया गया। तो यदि आप अभी वीज़ा ऑन अराइवल के साथ इंडिया, पाकिस्तान, ईरान के लोग यदि आप आना चाहते हैं तो आपको पहले होटल बुकिंग करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको कतर के आने की अनुमति होगी। अगली अपडेट के साथियों चलते दोस्तों, जिनकी आप फोटो देख सकते हैं साथियों, आपको इनके बारे में पता होगा। यदि इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश किसी भी देश से आप तो आपको पता होगा ये आलिया भट्ट है और रणबीर कपूर। तो दोस्तों इन दोनों को रिलेशनशिप काफ़ी दिनों से चल रही थी और मीडिया में ये खबरें आ रही थी कि इनकी बहुत ही जल्दी शादी होने वाली है। तो दोस्तों फाइनली कल के दिन इन्होंने इन दोनों ने मिलकर शादी कर लिया है। तो कपूर फैमिली और भट्ट फैमिली दोस्तों जो है वो रिश्तेदार बन गए हैं। तो ये शादी दोस्तों इनकी कल हुई हुई है। कल शाम में दोस्तों ये फोटो को अपलोड किया गया, पूरे इंटरनेट पर वायरल देखने को मिल रहा है। अगली अपडेट के साथ ही चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है, एक सेमिनार रखा गया होली कुरान एंड एंड तज़किया। तो साथियों ये जो ये जो रखा गया प्रोग्राम ये ministry of Awqaf and Islamic affair की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया था। एक तरह का ये सेमिनार होगा जिसमें कुरान शरीफ और तज़किया के बारे में दोस्तों बहुत सारी चीज़ें बताई गई, जिनमें से साथियों ये जो प्रोग्राम रखा गया रमज़ान बुक जो फेयर लगा हुआ है तो उसको लेकर रखा हुआ है दोस्तों। ये 16 अप्रैल तक चलने वाला है वेस्टर्न स्क्वायर ऑफ सोक वाकिफ में। उनके जो हेड है आदिल रफीज, जनरल सुपरवाइजर बिन तसीम फाउंडेशन, उनके तरफ से दोस्तों ये बताई गई। तो ये बहुत ही बड़ा प्रोग्राम है, बहुत सारे लोग इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अलग अलग देशों के लोग भी इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं।
अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो वो आ रही है हयात एजेंसी एजेंसी की तरफ से। तो साथियों यदि आप कतर में रहते हैं तो आपको पता होगा कि हयात एजेंसी और एक्सी दोहा जो बहुत ही बड़ी होटल की कंपनी है, तो इनके तरफ से साथियों इफ्तार बॉक्सेस को <clears throat> इंतजाम किया गया है। जितनी भी कतर में टैक्सी ड्राइवर है, यानी जितनी भी गाड़ियां वगैरह चलाते हैं, तो उन सभी को दोस्तों वहाँ पे गाड़ी को रुकवा रुकवा कर इफ्तार दिया जा रहा है ताकि वो लोग इफ्तार कर सकें। तो फिलहाल ये सिर्फ टैक्सी ड्राइवरों के लिए इंतजाम किया गया था और भारी मात्रा में लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है पूरे रमज़ान में। अगली खबर दोस्तों जो आ रही थोड़ी बुरी खबर है आप इंडियन भाइयों के लिए, क्योंकि इंडियन वर्ल्ड बैंक के तरफ से भारत को विकसित देश यानी डेवलपिंग कंट्री के टैग से हटा दिया गया है। जैसे पाकिस्तान, जम्बिया और घाना जैसे देशों में उनको शामिल कर दिया गया है। अब भारत को मिडिल इनकम कैटेगरी में गिना जाएगा, यानी दोस्तों पहले डेवलपिंग कंट्री में गिना जाता था, पर इनको अब मिडिल इनकम कैटेगरी में अब से गिना जाएगा। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोग को इसकी जानकारी हो सके। मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक।